हेलो एवरिवन कैसे आप सब उम्मीद्य आप सब अच्छे होंगे मैं हरी सब अभूसाइजुकेशन फार एक्सलेंट की इस ऑलले पेट भाम आपका हर्दी सोगत का तो भाई आज हम किसके बारे हम बात करने वाले हैं आज हम बात करने वाले कच्छत दस्वी विज्ञान का इस पार चेप्टर नंबर कोन सा भई चेपटर नंबर हम बात कर रहे हैं 7 का सब्सक्कार जो की कौन सा जोह पर तर चेप्टर का नाम यहैं जवी में प्रक्रिया है जो आपके बोले सकता हूं क्या है वाइप को प्रोसेस है तो इसको हम क्या पढ़ रहे हैं तो हम यह पढ़ रहे है कि जो पोछन खा रहा है सर खा रहे तो पिर जा रहा है अपने बाड़ी में जो निकालना भी ज़र रहा है, तो एक डिट रहा है, उसको भी निकालने भी जड़र रहे है, तो यह जो कठ है वो जो इसके बारे में वह चले इसके बारे में वह ज one spent इसके बारे में जो अपके प्रजनान वाली आतक की बात समझ में आहिं अब चलते हैं इस से संबंदित क्या क्या चीज़ है उस पर चलते हैं कि क्या important question आया है प्रकास sensation की परिभासा लिकर प्रक्रिया का रसानी समीकरम बताई है जो की दोहार 18 दोहार 20 ले पुछा गया था प्रकास sensation फोटो सिंथेसिस जिसे बोला जाता है वह बहुत important question है और इसका हर एक question को बस क्या बोल सकते हैं इसको समझेप्ट वर समझेप्ट क्योंकि देखो प्रकास sensation का मुग के शोड़ समें कहां से पर चलता है सर सोहरूर्जा से मतलब सनलाइट से संलाइट से संबंदित है और क्या पर सकता है उसके बारी में बता सकते हैं क्या बोल रहा है उसके लिग कर रहा है तो देखो और कुछ कुछ जो ज़रुरत की चीज है वह के बादर है देखो प्रकास sensation पौधे अपने भोजन का sensation एक विशिश्ट प्रक्रिया दोआरा करते हैं जिसे प्रकास sensation कहते हैं प्रक् प्रक्राप्त होती है और सूरी का प्रकास जो कि सबसे ज़्यादा आवसक है यहां तक की बात समझ में यह सभी चीज जो है प्रकास sensation की क्रिया जो है कंप्लीट होती है यहां तो समझ में बच्चो अब ही कैसा होता है सर देखे सानलाइट से जो आ रहा है एनरजी उसको मतला हमारे जियू जन्तु में या फिर हम चैसे मनुस्यों को हम चैसे गरिबों को कहा कर दो XL कॉ कॉर्स क्टा में और हो नहीं को अप्रों कर दे रहा है और हमको दे रहा है oxygen यहां तक की बात समझ मैं ही पानी का अप्जवर्शन कहा हो रहा है उनको पानी कहा से मिल रहा है आपके जमीन से भई प्रित्वी से धरातल से इसको इस्टू की मात्रा मिल जा रहे है तो यह होते है प्रेकाश हें गिए लिक रही है अंचे सम्यकरन क्या होगी बताओ भैई reaction देखते हैं क्या होगा 6 किसका रहेगा carbon dioxide को मातर है युनिट रहेगा और क्या रहेगा और जो हमारा main क्या है अपका तो सार उर्जा के present मेरेता है 100 और और उर्जा के present मेरेता है 100 मेरेता है क्लोरो-फील ठीक अब ये तो हुआ बात ठीक है अब 6 carbon dioxide और क्या आपके जो 6 मात्र किसके होता है भई आपके यह जो है 12 मात्र जाता है किसका 12 मात्र जो रहेगा वह है आपका मैं यहां से इसको लिग देता हूँ 12 हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा 12 जो मात्र है वह हो गया आपका किसका भई एस्टू ओ का ठीक है यह तक की बात समझ मैं ही अब क्या हो जाएगा सर देखो क्या बन जाएगा यह जो 6 carbon dioxide जो 12 मात्र वह जलक है क्या बनता है वह बना द है कि दिखो 6 carbon है सर 6 ठीक है इह तेखो 6 carbon है 16 दूनी 12 बारा इधर 12 हो गया 24 24 है कि इधर देखो 6 oxygen 6 oxygen 12 हुआ और यह 2 जो जो है रसाइन समिक्रा कप गया नहीं पराइन समीक्रान जो है पुरा complete कर लिए ठीक है सबज मैं तो इससे हमें कितना मिल गया है नंबर मिल गया है किस से रसानिक समी का लिखने से प्रकास रसलेशन की जो रसाही समी करन है उसको मैं लिखा तो सर समी करन से मुझे क्या बाचला सर इससे मुझे दो नंबर मिल गया मैं डायग्राम भी बना झाल भी आल रणायग्राम में मुझे एक नंबर तो यह जो है ट्रेश्ट नंबर च से मिलेगा और ड्र नंबर नंबर से भी अब बढ़े में क्या के कच्छे पदार्त की परते हैं और क्या होना चाहिए यह लिखे उसमें नंबर नंबर आपको मिल गया तिक यह दर की बात होने वाली रस का नाम क्या है तो आपको तो पता ही भाई क्या यकरित कैसा दिह तैक्ता soc करफिटार उसमें रस का राता है पितरस राता है जो कि आपके सरीर का क्यों से पोर्ष कहा पर आपको क्या रहता है ज으면 हाथ रखता है और यहां पर आपको फेफररो रहता है और उसका जिसें नीचे आओगे यहां पर आपको मिलता है तो यह ता हमें ने वाथ, रखे Collaboration, वह आपको मिलता है पित रख क्या पीदरद में भाई पीध्तरyy यह में रूप आपके बाड़ में जो सबसे बड़ा क्या गरंथी यकृत गरंथी में मिलता है तिक यहां तो की बात समझ में आई नेश्ट आगे बढ़े हैं अब देखो यह जो आपको पाचन तंत्र का पूरा छो यहां पर यहां से लेकर गुदा है और यह चुद्रांत आप अनुप्रएंट और और ग्रशिका ग्रशनी वहLo norm पूरा शिंटम जो प्रिज्यं आप पाचन तंतर के अंतरगत आता है तो अब हम देखें कि मुख यहां से खाना आता है खाना मतलब खाया रहते है वह इधार चोटी आंग बड़ी आंग में सब जाता है फिर प्रोसेस कंप्लीट होता है बही क्वेशन देख लेते हैं फिर समझ में आएगा मनुष्य के उच्छा नंतरम में देखें कि कोन कौन से एक जोड़ी उरिक होती है और फोटी होती है मूत राश्य होती है और मूत्रमार होती ग्रश्नी देखो यहां से आप खा रहे हैं रहे हो खाना वो जो आसे त्रॉट हुआ है यह देखो त्रीक है ग्रश्नी उसके बद ऑग दुषाय के त्रीका किश्ट्याद्धाय है उसके पूरा नीचे अंदर तक आ रहा है और इस छोटी अंत बड़ी अंत जाके फिर अंत मे आपके मलासे में जाकर मुत्रमार्ग और आपकी गुदरदवार से मलको त्याकिया आता है यह बात है छोड़े कोश्चन जो है मिलकर अगर दे दे मिला कर दे तो उसके लिए आंसर लिखना आना चाहिए ठीक है याज़ा की बात समझ मैं ही बच्चो चार नमबर कोश्चन कैस जायलम और फ्लोयम यह जो क्या होता है दो उत्तक होता है समवहान उत्तक होते हैं ठीक है अब उसके बाएं मदवर 20 ने पूछा किया था वो क्या होता है सर इसके बाएं देख लेते हैं जायलम जड़ से पानी गुमे घुलकर कई परकार के लवन वा नैट्रोजन यी पदा है उसमें ठीक है और फ्लोयम जो क्या करता है उत्तक की अधिकांस को सिखाए जो जीवित होती है और उनके द्वारा पानी में घुलित अन्यपदार्थ से सरकराय अमीनों अमला आधी का परिवहन कई बार जीवित को सिखाए द्वारा उर्जा की मदद से करती है ठीक है यह ट्रीवाशन का परिवहन कि इसमें परिवहन करने चानि ना लिकाओं से प्रकास सेशन उतपाथ का परिवहन जड़ो फलो वृध्धी वाले अंगों की ओरध होता है और पोट्री आधा होता है जो है जो है जो किया जो है आपस में जूड़कर जूड़ा हुआ रटा है जायलम लेकिन इसके बात कर तो थीया का परिवान जड़ो फलो विर्द्धी वाले अंगो क्यों और अलग से होता है ठीक है यह जड़ो के मूल्ड रूम मृद्धा के संपर्ग में होते है मतलब क्य नीचे में संपर्ग में रहता है और यह जो है कोसी का क्या केसी का जल एवां खरीज लवन को आयन के रूप में ग्रहन करती यह हुआ जैलम जैलम क्या है और फ्लोयम क्या है इसको और अच्छे से बिल्कुर आप एक्स्प्रेंश करके दिख सकते हैं यह चार नमबर के को अधाना सही समझाई आप एक जुछ रोग हमें कार्बन डायक्साइड उसको खुद अबजाब करने का काम आता है आपके व्रिच और ने जैनू कौन तेके बात समझें अब इस्वपसी और परपोसी में अंतर कैसर देख लेते हैं ऐसे जियुधारी जो कर्बोहेट्रेट प्रोटीन वसा आधी के लिए किसी अन्य स्तुरत पर निर्भर नहीं होता जीने के लिए जर्री आवस्यक्त चीज है कर्बोहेट्र प्रोटीन वसा उसक जो नहीं हो जाए वह कराएगा परपोसी यहां तक की बात तो समझ में आये होगी और बच्पन से भी पढ़ते आए इस चीज़ पर इस चीज़ पर डिसकर भी नहीं करेंगे उधाए बच्छों यहां तक समझ में हैं हरे प्रपोधे और आपके जो रिच्छ यह सब इसके ठीक है विसंपोसी में के आज यह ऑगा भाई यह जो है पर पोशी जो है क्या होता है विसंपोसी जो है यह फ्श्वोह द सलाजी हो सब्सँग को खाते है इसका एक्णत सेوعय और फिर फिर अधे मनूसरी असे पर निरा करते हम जो है खाने पीने के लिए खानर्र पॉधे और मेरे पॉधे यह ना अब यह मत बहुじ है ऐसे भाजी बहनता है न है तो यह सब्रभवु है और निर्भर रहते हैं गाल जो यह सब ऒखानेपने के किस उक्ते उससे पर पॉधे पर हम निर्भर रहते हैं यह जित bargain्त तो हमें भी कोई खाने वाला है मतलब सेर जो है और बड़े-बड़े जानवार है तो यह क्या है एक खाद्यस रंखर बनते जिसके चेप्टर में हमने कौन से चेप्टर में अच्छे से कर रखा है ठीक है यह बात समझ में अब देखते हैं नेश्ट को चलते हैं और प्रकास संस्टेशन की क्रिया में निकलती है और इसका निम्न बिंदों में वर्नल कीजिए कोई-कोई-क समागरी उपकरने का चीतर प्रवागविदी का सिधान्त और रसाइनी समीकरन सौधानिय समीक के बारे में बताइए जो कि 2019 ABC में पूछा गया है तो यह पिता ही प्रकास संस्टेशन की क्रिया क्या होती है ना इससक समागर किसी चुआब पड़ती है यह तो पता ही है व्यक्र टेस्ट्यूब हैड्रिला का पौधा और काच कर यह जो है बहुत अच्छे और प्रें किप में क्या किप में ही रख कर उसको डुबाया जाता है किसमें पानी में चल चलते है इस पर प्रेव भी दिए तो और समझ में आएगा ठीक है अगर मैं बात करूं कर देख लिए कैसा होता है सर उपकरान यह देखिए बड़ा सबीकर लिया हुआ है तेश्ट्यूब लिया ह बढ़ती है अब यह चाहिए तो उसको कौन देने वाला है उसमें दुबा दिया हूं मैं उसको सोर्स ही नहीं मिल रहा है पानी में दुबा दिया हूं तो उसके लिए क्या करता हूं जो कि उसको कर देते रहता है फिर यह प्रोसेस चलता है सर फिर दिखतों बुल-बुले आता है अब उल्ल बिल्ज continuity जैसे मुझे समझ में जाता है कि क्रिया हो नहीं को चाहिए तो चलोषिट करते हैं क्या बें जुच कि इसे सीद्ध करने के लिए उसके बाद मैं hydraline का पौधा लाया जिसको मैं डाल दिया किसमें एक किप मैं जागा अब इस किप में क्या बोलता है hydraline के पौधे में कुछ पौधे डाल कर उसे doak धाए और उसको इस किप में sodium by carbonate की कुछ माधा डाल देते हैं जिससे hydraline के पौधे को carbonate परकाक स्क्राइब भीच अब मुझे से works की रहा है तो इसके लिए में करो धिया वहारए हुग आपक जो में और जाहां सूरिया की रोषनी ये क्वार। प्रोसेसर अब मुझे आगे बढ़ना है इस टेप तो मैं क्या करूंगा एक टेस्ट त्यूब लूँगा अब देखो मिलती रहे अब कीप के उपर पानी से भरी एक परखनली उलट कर रख देते हैं इस पूरे उपकरन को दूप में रख कर कुछ देर बात देखते हैं अब बल्बूर्ण से बुल्बूर के रूट में तेहल होने उपरसे क्या यूख तेस्टूबral दिया ऊपर पानी भरता उसको लाइया जैसरह इसे ऑनी क्यों निकल रहा है सर यह कारबन डेक्षेड इसको चाहिए था उत मिल गया उसके बाद पतल चलता है सर कि यह जो है सुरी के प्रकास में और करबन डेक्षेड इसको अब्ज़र्ब हो रहा है फिर लेकिन बुल बुले के रूप में क्या मुख्त कर रहा है सर अक्सिजन गैस मुख्त कर देता है क्रेज़र्ब का जल जो है नीचे गिरने लगता है कुछ दिर बाद देखते है तो यह सब प्रोसेस कंप्लीट होता है फिर समझ में आथा सर कि यह जो है जब प्रक्रफ्र कर नीचे गिर जाए तब को उटाकर इसमें जलती हुमाचिस की तिली ले जाता है तो वह तेज़ी तो जलने लग जाता है यह बात जो है एक्सपेरिमेंट के लिए बिल्कुल डालूंगा इस पर ठीक है तो यहां तक की बात समझ में आई तो यह हुआ आपका यह आपके बता दिया है जो एक्सपेरिमेंट है उसको प्रकास सब्सक्राइब को पता दिया तो जो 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 पजाता है उसको निकालना जोरी है उसके लिए उसको निकालना जोरी है जोरी है तो जोरी है उसको निकालना भी जोरी होता है तो चारचा करते हैं इस पर चारचा करते हैं उपाप्चाई की क्रिया होती है परिणाम सब्सक्राइब करते हैं आप देखो यह सब के विघटन के बाद कारबन एक्साइडन जल बनते हैं प्रोटीन के विघटन से नेट्रोजन युकता उत्सार्जी पदार्थ होता है प्रोटीन जो आप बॉड़ी मिल रहता है वह जो विघटन हो जाता है बॉड़ी में हर चीज अपना काम कर लेने के बाद वो बन जाता है कुछ तो ऐसा है कुछ भी रियक्शन होती है तो अच्छा चीज तो होता ही है साथी साथ कुछ बूरा चीज होता है जैसे बड़े-बड़े कार खाना है वहां से आपको प्रोड़क्शन के मैथड़ हो र अपसिष्ट पदार्थ के बारे में बात किया अपसिष्ट पदार्थ है न मैंने बोला क्या मल बोला और बूत्र बोला ब평wn तो मूत्र के बारे मैं प्रोटीन बेमें की आपकी दिबड़े की बारे में बोडिया करेंगे तो नेस्ट वीडियो आएगा उसमें आप चैनल नंबर के बारें दिए को में नेस्ट करेंगे तो जो कि इंपॉटेंट है उसको उसको धिल करें वत्चों जो की दो हरती है पूरा डिल कर रहा है आपके लिए और जितना एक्सप्रेट कोश्चन उस पर बारे बात कर रहे हैं लेकिन इससे मिलती जूलती यह फिर यह बहुत सकूं इससे रेटेट कोश्चन हो सकता है कि वह कोश्चन जो है उसी को दूसरे तरीके से दे दिया जाए तो आपको घबरान नहीं रहने बस आपको प्यॉआएक्यु हमारे साथ लगे रहने हैं हम्हांसेट प्रक्टिस करना और साथ अपने कया वहीग जितना ही कोश्चन है जितना भी आपके कोंसेप्ट उसको रिविजन करते चलना है ठीक है बच्चो तो आज के लिए इतने करते हैं मिलते हैं हम तन्ने वाद